इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपको ऊबर एप्लीकेशन के अंदर इस तरीके से इशू आता है check your connection and try again, तो इस इशू को हम कैसे सोल्व कर सकते हैं ये मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिएगा। तो देखिए, इस इशू को सोल्व करने के लिए आपको सबसे पहले यहाँ से मिनिमाइज़ आ जाना होगा और आपको जो अपने फ़ोन की सेटिंग्स में जाना होगा। तो फ़ोन की सेटिंग्स में हम चलते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको सबसे नीचे जाना होगा सिस्टम में। सिस्टम में जाने के बाद डेट एंड टाइम पर जाना होगा और यहाँ पर यूज़ नेटवर्क प्रोवाइडेड आपको दिखाई देगा सबसे ऊपर, तो उस पर क्लिक करके इसे लगा देना है। या टाइम जोन आया आपके एंड्रॉयड फ़ोन में तो उससे अच्छी तो कोई बात ही नहीं है, तो टाइम जोन पर आप लगा दीजिएगा। उसके बाद फिर यहाँ से बैक ला दीजिएगा, बैक ला दीजिएगा और यहाँ पर नेटवर्क इंटरनेट पर जाइएगा, एक दफ़ा एरोप्लेन मोड को लगा दीजिएगा और उसके बाद बंद कर दीजिएगा। फिर बैक ला देना है यहाँ से, फिर बैक ला देना है और फिर जो है आपको अपने प्ले स्टोर में जाना है। तो प्ले स्टोर में भी हम चलते हैं और फिर प्ले स्टोर में यहाँ पर आपको सर्च करना होगा एप्लीकेशन को, ऊबर को सर्च कर लीजिए। सर्च करने के बाद अगर ऊबर के अंदर आपको इस तरीके से अपडेट दिखाई देता है तो अपडेट कर लीजिएगा। तो जैसे ही आप अपडेट करेंगे तो आपकी जो प्रॉब्लम होगी वो सॉल्व हो जाएगी। और अगर फिर भी अगर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो फिर बैक ला दीजिए, बैक ला दीजिए, बैक ला दीजिए और फिर अपने फ़ोन की सेटिंग्स में चले जाइए। यहाँ पर फिर ऐप्स एंड नोटिफिकेशंस में चले जाइए, सी आल ऐप्स को खोल लीजिए और उसके बाद यहाँ पर अपने ऊबर एप्लीकेशन को फिर यहाँ पर फाइंड कर लीजिए। तो नीचे ही आपको ये मिलेगा, तो इसको आपको खोल लेना है। तो यहीं कहीं पर होगा, ये रहा, इसको खोल लेना है। फोर्स स्टॉप मार देना है यहाँ पर और फिर यहाँ पर मोबाइल डेटा एंड वाईफाई पर जाना है और यहाँ पर बैकग्राउंड में डेटा को स्टार्ट कर देना है, रिस्ट्रिक्ट डेटा को बंद कर देना है। तो आपको इतना ही करना है बस, और फिर जो है आपका जो इशू होगा वो सॉल्व हो जाएगा। बस अपने फ़ोन को बंद करके खोल लीजिएगा। तो ये प्रोसेस इसका रहता है बस। अगर यहाँ पर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो आप लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।